नमस्कार विद्धर्थी मित्रों आज हम बीकाम पार्ट वन के दुतिय सत्र की जो अमारी कविता दीवी है नागारजुन द्वारा रचित कविता बगुत दिलों के बार उसका अध्यान करेंगे तो पहले हम कविका परिचे देख रहेते हैं तो नागारजुन जी का नाम है बैदनाप मिश्र लेकिन वो नागारजुन के नाम से जानने जाते हैं इनका जन्म दर्भंगा बिहार में हुआ है और राजनितिक सक्रियता की वज़े से इन्हें कई बार जेल भी जाना पड़ा है राजनितिक संगर्ष, स्वार्थ, भ्रस्टाचा और समाज की गतिशीलता के प्रती इनका साहित्ते विशेस रूप से सजग रहा है आपके साहित्तिक सर्जन में शोशन का विरोथ, जन्तंत्र में विश्वास व्यक्त हुआ है लोक जीवन के साथ आपका गहरा सरोकार है, आप सही माइनों में कवी है इनकी रचनाए हैं, इनकी प्रभुप रचनाए हैं हमने देखी सतरंगे, पंखो वाली, युगधारा, प्यासी पत्राई आँखे तुमने कहा था, ऐसी इनकी और भी रचनाए हैं तो जो हम कविता का अध्यन कर रहे हैं, बहुत दिनों के बाद, उस कविता में कवी ने बहुत दिनों के बाद अपने गाओं की सुश्मा को देखा है, संदर्य को देखा है कवी ने अपनी जो पंचिंद्रिया है उसमें प्रकृति का रूप, रस, गंध, स्पर्ष, स्वाद, आदी का आस्वाद लिया है। जिसमें उनके मन की तुर्प्ति और आनंद प्राप्ति की जलग हमें दिखाई देती है। कवीता में कवी का अपना गाउं और वहां की प्रकृति के प्रती उसका निशन स्नेय बरस रहा है। तो इस कवीता में कवी ने अपने गाउं में जो प्राकृतिक रूप से नैसंगिक रूप से जो जीवन ने उस जीवन को जिया है। उसका ही यहाँ पर कभी ने बहुत सुन्दर शब्दों में उल्ले किया है, जो की अभी हम देखेंगे, बहुत दिनों के बाद, अब की मैंने जीवर देखी, जीवर का मतलब है यहाँ पर तुरुप्त हो कर देखना, चुकि इस कविता में जीवर शब्द का बार बार उप्यों किया है, बहुत दिनों के बाद, अब की मैंने जीवर देखी, पकी सुनहली फसलों की मुस्कान बहुत दिनों के बाद, बहुत दिनों के बाद, अब की मैं जीवर सुन पाया, धान-कूट्टी किशोरियों की कोकिल-कंठी तान कोकिल-कंठी सा मतलब है यहाँ पार कोयल की मदूर जो बोली है उसको कभी ने कोकिल-कंठी कहा है बहुत दिनों के बाद अबकी मैंने जीवर सुंगे मौल सिरी के ढेर-ढेर से ताजे-टंके फूल ताजे और टटके टटके का भी मतलब ताजे होता है मौल सिरी यह जो बकुल के फूल होते है न उसकी सुगन बहुत अच्छे आती है बहुत दिनों के बाद अब की मैं जीवर छूपाया अपनी गमई पगडंडी की चंदन वरनी धूल अब गमई पगडंडी गमई ग्रामिन गाउ पगडंडी आपने देखा होगा कि जब हम गाउं में चलते हैं घास पर चलते हैं तो वो चलते चलते ही एक प्रकार की रास्ता बन जाती है उसे उन्होंने पगडंडी गाहा है चंदन मरनी अर्था चंदन की तरह धूल बहुत दिनों के बाद अपकी मैने जीभर ताल मखाना खाया ताल मखाना जो मखाना होता है या सिंगाडे उसको कहा है उन्होंने गन्ने जीभर चूसे बहुत दिनों के बाद अपकी मैने जीभर भोगे भोगे उपभोग लेना आनन्द लेना गंद रूप रस शब्द स्पर्ष सब साथ साथ इस भूपर बहुत दिनों के बाद भूपर अठाथ इस जमीन पर इस पृत्वी पर तब कभी क्या कह रहे हैं कि कभी को अपने गाउं की मिट्टी से बहुत लगाओ है वो अपने गाउं की मिट्टी से अत्यदि प्रेम करते हैं और थाथ यहां पर कभी आप कहीं अपने गाउं को छोड़ के कहीं महानगर में गए हैं जहां पर कि यह सारी चीजों का अभाव हो तो कवी जब तक महापड़ता तब तक तो ने कुछ नहीं लगा, लेकिन अब जब कमी अपने गाउं को छोड़कर शहर की ओर गया है, महानगर की ओर गया है, तो तब हो इन सारी चीजों की कमी को महसूस कर रहा है, अब बहुत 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 है, कि गाउं में जब बारिश आ जाती है, तो मिट्टी में पानी पड़ता है, तो उसकी जो खुश्बू होती है, मन प्रसंद हो जाता है, यह सब आनन्द केवल और केवल गाउं में है, न की महानगर में, न की शहर में, तो कभी ने बही महसूस किया है, और अपनी मिट्टी से उन्हें जो लगाउं, उस उन्होंने यहां पर व्यप्त किया है, तो वो कह गए हैं कि किस तरह से, मैंने अपने गाउं में अलग अलग तरह की फसलों को देखा है, फसलों को अनुभूती किया है, उसमें उन्होंने अपनी पूरी इंद्रियों का उपयोग किया है, प्रकृतिक रूप रस्का, गंध श्वाध आदी सभी का उन्हों ने आस्वाद लिया है तेहने का मतलब क्या आपकान नाव्जीव इन सभी इंद्रियों से उन्हों ने उसकी अनुभूती की है और जीभर के गाउ में पकी हुई सुनहली फसलों को उन्होंने देखा है जीभर के मतलब पूरे तुरुत हुए अता है चुकि शहर में महानगर में उन्हें इस तरह का कुछ भी दिखाई ने देता है खेतों में जैसे हम देखते हैं ना जो सरसो का समय होता है तो खेतों में पूरा पिला पिला लेलाहती फसल दिखाई दीती है तो उसको देखके हमें आत्निक सुख मिलता है और जब फसल पूरी तरस से सूख जाती है तो उसको सुनहले रंगी हो जाती है कि मैंने बहुत दिलों के बाद में अपने कानों से मधुर स्वर में देखिए वो महानगर में है महानगर में आपा धापी के इस यूग में हर समय गाड़ी मोटर की आवाज सुनते सुनते उनके कान पंग गए हैं उनके कान अब इन आवाजों को सुनने के लिए लाला ही थै तो उन्होंने क्या किया है कि अपने गाउ में जो धान कूटती महिला है और धान कूटते कूटते वो सुन्दर सुरो में गाना भी गाती है तो और जब मजदूर होता है किसान होता है यह लोग जब खेत में काम करत करते हैं तो उन खेतों में मजदूरों को जो गीत है उस गीत को अब जब गाते हैं तो कभी वही बताना चाह रहे हैं कि वो जो गाँ की इतनी सुंदर नौयूतिया गाना गाली धान कुटते कुटते वो सुनने के लिए मेरे कान लालाई थे था मेरे कान तरस गए थे तो वो ये बहुत दिनों के बाद कभी ने सुना हैं महुलसरी के धेर सारे टटके ताजे फूल तब महुलसरी के जो फूल थे उन फूलों को भी कभी ने बहुत दिनों के बाद देखा है अपने गाउं में अब उन भुशों की उन फूलों की, जो महतरी की फूल बता है, उसकी बहुत अच्छी भीनी-भीनी कुश्बू होती है, तो वो खुश्बू को कभी ने बहुत दिनों के बाद ने ग्रहन किया है, उसको महसूस किया है, और कभी का यह मानना है, कि मैं इतना महानगरों में गया रहा, लेकिन जो आनंद इस खुश्बू में मुझे मिला है, वो अन्यतर कहीं नहीं है, दूसरी जगे कहीं भी नहीं है, और उसमें कुई ने नागार जिन्जिय मानते हैं, कि जी भर के मैंने इन सारी चीजों का आनंद लिया है, आस्वाल लिया है आगे कभी कह रहे हैं कि बहुत दिनों के बाद अपकी मैं जीवर चुपाया अपनी गवई पगडंडी की चंदल वरनी धूर बहुत दिनों के बाद अब क्या हो रहा है कि गाउं की जो चंदल की समान धूल है जिसकी खुश्बू इतनी बड़िया आती हो उसको मैंने सपरश किया, देखा, महसुस किया और वो मुझे कहीं भी नहीं मिली तरथा, गाउं की जो सुखद अनुगूती है गाउं का जो सुखद अहसास है वो मुझे अन्यतर कहीं भी नहीं मिला और ये जो सुखद अहसास है यह जो सुखद आनन्ना नुगूती है, यह मेरे मन में सहा गई है बहुत दिनों के बाद अपकी मैंने जी भर ताल मखाना खाया, गन्ने चूसे जी भर करन अब कभी क्या कह रहे है, कि बहुत दिन तक ताल मखाना जो सिंघाडे है, वो बहुत मात्रा में गाउं में हुआ करते हैं सही बात है ना, बड़े शहरों में कहां दिखाई देता है, बड़े शहरों में बच्चों को बहुत बार फता भी नहीं होता है कि यह क्या चीज है अब गर्ण शहर में क्या मिलना लग? शहर में गण्थ यूज़ने थोड़ी मिलने वाला है शहर में तो शुगर कैंडी का जूज़ नीम जिस सम्हा तो जूज़ घूआ है उन्हों की अनन्द है और गण्ये के ड़ज और गण्ये के आनंद से मैंने जीवर भूगे भूगे असल में लोग बोलते हैं कि अरे वो अपने कर्म का फल भूग रहा है तो उस अर्थमीन नहीं है यहां पर भूगने का मतलब कभी ने क्या लगाया है आनंद लेने से तो बहुत दिनों के बाद अपकी मैंने जीवर भूगे गंद रूप रस जीवर जीवर भूगाया है उससे मैंने अपने रस रूप गंद शब्द सपर्श मैंने इसका भरपूर स्वाद लिया है भरपूर आनंद लिया है अर्थात कभी नागार जूर इस कविता के माध्यम से बहुत दिनों के बाद मतलब कभी बहुत दिन तक महानगर में रहे हैं और बहुत समय के बाद जब अपने गाउ में लोग कर आए है तब उन्होंने प्राकृतिक सुश्मा का जो आनंद दे लिया है उसका उन्होंने यहाँ पर बखाम किया है कि मैंने अपने गाउ में ही आकर प्राकृतिक रूप का जो जीवन है सही मायनों में जो जीवन है वो जीवन को जिया है और वो जीवन जिनने के बाद में जितने भी दिन महानगर में था मुझे ये सारी चीजों की कमतरता कमी खल रही थी और अब मैं जब यहां पर आया हूँ अपने गाउं में आने के बाद में मैंने इन सारी चीजों का सुनेली फसलों का आनंद लिया है मैंने वो जो कुमारी है धानपूर्ते में गाना गा रही है उसका कोयल सी आवाज है, कोयल की आवाज का है, धानपुर्ती महिलाओं के गाने को सुना है, मजदूर जो अपने खेतों में काम कर रहे हैं, काम करते करते, वो जो गाना गा रहे हैं, उनके स्वरों से जो गुंजायमान हो रहा है, उसका मैंने आनन्द लिया है, बहुत दिनो कहीं भी मुझे दिखाई नहीं दिया है उसी प्रकारों कह रहे हैं कि अपने गाउं की पगडंडी से चलकर जो मैंने उसकी जो चंदन के समान धूल है चंदर मर्णी जो शब्दा आया है उसका जो आनन्द है उसमें जो एहसास है इतनी सुंदरता इतना जो सुखद एहसास है वो मुझे कहीं भी नहीं मिला है अर्था कभी कहते हैं कि गाउं पर लोटने के बार मैंने जो ताल बखाना सिंगाडे बहुत सादा मात्रा में उसका आनन्द लिया है उसका गन्ने का जो खाकर चूज कर गन्ने को चूज कर मैंने उसका जो आनन्द लिया है उसके जैसा और अब इन सारी चीजों से मैं तुरुप्त हो गया है। तो कुल मिलाकर कभी नागार जुन ने हमें बताया है कि बहुत दिनों के बाद मैंने जीवर कर अपने जीवन को जिया है, उसका उपभोग किया है। फिर वो रस के रूप में और गंधे के रूप में और शब्दे के रूप में और स्पर्श के रूप में हर तरह से मैंने अपने गाउ में ही आकर अपने जीवन का आनद लिया है। और आज मैं उससे पूरी तरह से तुरुप्त हो गया हूँ। धन्यवादी